और आज की इस चर्चा के शुरुवात एक बड़ी खबर के साथ हम कर रहे हैं कि आखिर हिजबुल्ला के पास कहां से आए जर्मन ड्रोन आखिर किस तरह से उसे जर्मन ड्रोन मिला बाच्चित करने के लिए मायंक मेरे साथ मेरे सयोगी जोड़ गाए है मायंक एक बड़ी हेजिए इस्तमाल हिसी को स्क्राइब टोAPP हाoking जैक northwest जो डोन से इस्तमाल कि गिरे इन उनरी कि अधिन दोत्वर चुछ इंहला को है घाग है घेल का सब्सक्Assान § या जर्मनी के ऐसे जिनमें पार्ट्स लगे हैं ऐसे ड्रोन आकर हिजबुल्ला के पास कहां से आए इसको लेकर एक मोसाद के भी कान खड़े हो गया है और बड़ा इंवेस्टिकेशन इसके लिए शुरू हो गया है और एक्सपर्ट्स का जो कहना है वो दो तरह की पॉसिबि होने थे लेकिन ये हथियार पहुच गए हिजबुल्ला के पास तो कहीं न कहीं इनकी एक प्रकार से ब्लैक मार्केटिंग हो रही है जो ड्रोन्स युक्रेन के पास जाने थे उन हथियानों की ब्लैक मार्केटिंग हो रही है और ये पहुच गए है हिजबुल्ला के पास ए याने कि युक्रेन के जो ड्रोन्स थे जो की युक्रेन ने इस्तमाल करना था और रूस ने उन पे उन ठिकानों पे हमला करके जो ड्रोन्स जो है बरामत किये उसको इस्रेल के खिलाफ इस्तमाल करने के लिए वो सप्लाई कर दिया गया यह बड़ी खबर है कि वह से आपने ल जो इन नाम ही विशक्षय का गा जो इरान है जो इस मिझाल का इस्तेमाल कर रहा है क्या इसका नाम है खुर्रम शेहर फोर मिजाइल और ऐसा बताया जा रहा है कि इरान ने पूरे बॉर्डर पे इसको तैनात कर दिया है पिछले कुछ समय से जो यह था कि इरान ने अब तक हमला नहीं किया हमला करने में देर हो रही है तो अब इन सवालों के जवाब धीरे-धीरे सामने आ रहे हैं कि आखिर इरान की तरफ से ये देर क्यों हुई, ये देर नहीं थी, ये एक बड़े युद की तैयारी थी, देखिए मिजाइल्स को बॉर्डर पे ले जाके तैनात करना, उनको अपडेट करना, ये एक बड़ा क हो जाए, तो इसलिए इरान अपने आपको पूरी तरह से तैयार करना चाहता था, और अब जिसका सबसे ज़्यादा जिक्र हो रहा है, वो है ये खुर्रम शहर 4 मिजाइल, इस मिजाइल की खासियत हम बताएं, एक तो ये इसकी रेंज करीब 2000 किलोमेटर है, देखिए, तेह इडियान से एल अबिभ के डिस्टेंस करीब 2000 किलोमेटर, चाहिए, ये खुर्रम शहर 4 मिजाइल है, इसकी भी रेंज करीब 2000 किलोमेटर है, और इसमें 1500 किलोग्राम का जो वार हेड़ है, वो इस पे अपलोड किया सकता है, तो इससा बताया जाता है, कि इरान की जो पॉरणनीदी तैयार की है कि अगर हमला होता है यह हमला कब होगा यह तो अभी नहीं कहा जा सकता लेकिन अगर हमला होता है तो इस्रेयल की दस बड़े बड़े चिंजर मिजाइल हो सकता है, इसकी वज़ा यह है कि आरेंड डॉम इसको कैच नहीं कर पाएगा. एक्सपर्ट का मानना है कि अगर इस मिजाइल से एक साथ हमले होते हैं इसराइल के ऊपर, तो यह मिजाइल को जो है आरेंड डॉम सिस्टम नहीं रोक पाएगा. और ऐसे में पिछले कुछ दिनों में हमने देखा है कि आरेंड डॉम सिस्टम बहुत अच्छे तरीके से काम नहीं कर रहा है. ऐसे में अगर यह मिजाइल का सबसे जादा जो है इस समय जो है वो चर्चा हो रही है, वो कुर्रम शहर फोर मिजाइल है. अच्छा उसके अलावा एक और चीज सुनने में आई है सामने, ऐसा सूतरों के से बताया जा रहा है कि रश्या ने सिकंदर मिजाइल जो है वो इरान को प्रोवाइड की है. ये इसकंदर मिजाइल जो है ये नुकलियर मिजाइल है बताया जाता है कि ये मतलब रश्या की सबसे घातक मिजाइल में से एक है और अभी जब युक्रेन ने रूस के ओपर ड्रोन अटैक किया उसके बाद कीव में लगातार हमले हो रहे हैं उसमें बताया गया कि एक नेवी से इस सकंदर मिजाइल से जो है रश्या ने अटैक किया कीव के ऊपर जो कीव में लगातार हमले हो रहे हैं उसमें इसका इस्तमाल हो रहा है तो अब ये भी कहा जा रहा है कि रूस ने इसकंदर मिजाइल जो है ये इरान को आलरीडी दे दी है तो देखिए एक प्रकार से इरान जो है वो एक बड़े युद्ध की तैयारी में जुटा हुआ है जिस तरह से अमेरिका के वार्शिप्स तैयार है तो अब चाहे इरान हो चाहे अमेरिका हो चाहे इसराइल हो सब इस बात को समझ रहे हैं कि कभी भी जो है एक छूटी सी कोई भी चिंगारी जो है वो बड़े युद्ध को भढ़का सकती है आरोप प्रत्यारोप भी यहाँ पर चल रहा है तयारया भी चल रही है अथियारों का रादान प्रदान भी हो रहा है और इस बीच में युद्ध भी चल रहा है एक जिस रफरेंस में आप बात कर रहे हैं मोहमद नईनी है ये प्रव और इस खबर पेड़कोन करें गन्मःट कारें लॉक्त besidler जिया कोई रहे मिय्ससे टैकट सबस्क्राइवक। तो इस खबर पर लगातार हमारी नजर बनी हुई है किस तरह से धीरे धीरे कर ये जो युद्ध है वो आगे बढ़ता चला जा रहा है और इसके कितने गंभीर परिणाम आने वाले दिनों में हो सकते हैं तो इन सब को जानने के लिए बने रही है हमारे साथ